राजस्थान के उदयपुर की गोगुंदा तहसील में बीते 18 नवंबर को दिल दहला देने वाला हत्याकांड सामने आया था। मामले का खुलासा करते हुए पुलिस ने बताया था कि एक तांत्रिक ने युवक और युवती पर तब Fevikwik डाल दिया जब वह शारीरिक संबंध बना रहे थे। दोनों की बॉडी पर 50 Fevikwik डालकर तांत्रिक ने चाकू और पत्थर से उनकी हत्या कर दी थी। हत्या के कई कारण सामने आए। पहला यह कि युवक युवती वशीकरण सीखना चाहते थे, लेकिन तांत्रिक ने नहीं सिखाया, जिससे दोनों गुस्सा हो गए और उसे बदनाम करने लगे। इसके बाद तांत्रिक ने उनका हत्या कर दी। वहीं दूसरी बात यह सामने आई कि तांत्रिक ने युवक युवती के अवैध संबंध के बारे में उनके परिजनों को बता दिया, जिससे नाराज होकर दोनों ने उसे बदनाम करने की ठानी और इस डर से तांत्रिक ने उनकी हत्या कर दी। हालांकि अब पुलिस ने कड़ी से कड़ी मिलाकर तांत्रिक से सख्ती से पूछताछ की है। पूछताछ में तांत्रिक ने हत्या की असल वजह उगल दी। गोगुंदा थानाधिकारी योगेंद्र व्यास ने एबीपी को हत्या के पीछे का मुख्य कारण बताया। उन्होंने बताया कि तांत्रिक को डर था कि उसकी बेटी उससे दूर चली जाएगी। वह बेटी को खोना नहीं चाहता था, इसलिए उसने दोनों की हत्या कर दी। हत्या की इस कहानी में हमें पता है कि आरोपी भालेश कुमार तांत्रिक पुजारी है। क्षेत्र भादवी गुड़ा में शेष नाग बाऊजी के मंदिर में पूजा करता था, साथ ही तंत्र मंत्र भी करता था। असल कहानी थानाधिकारी योगेंद्र व्यास ने बताई। उनका कहना है कि आरोपी ने पूछताछ में बताया कि लोग उसे बहुत मानते हैं। लोगों में ऐसी मान्यता है कि अगर कोई सवा लाख मोतियों की माला का जाप कर लेता है तो बाऊजी यानी वह खुद उनकी हर इच्छा पूर्ण कर देता है। एक ऐसे ही भक्त ने सवा लाख मोतियों की माला का जाप कर लिया था तो उसने शेष नाग के अलावा आरोपी तांत्रिक का मंदिर मांगा। आरोपी ने उसे मंदिर दे दिया। मृतक राहुल को किसी ने यही बात बताई कि सवा लाख मोतियों की माला का जाप करो और इच्छानुसार मांगो। राहुल भी जाप करने बैठ गया था। अब सवाल उठता है कि राहुल जाप क्यों कर रहा था और तांत्रिक उसके जाप से क्यों डरा। इस पूरी कहानी में अब नया किरदार सामने आने वाला है, जो है तांत्रिक की बेटी। राहुल शादीशुदा था। इसके अलावा जिसका मर्डर हुआ उस युवती से अवैध संबंध थे, लेकिन राहुल तांत्रिक की बेटी को अपना बनाना चाहता था। जब राहुल जाप में लगा हुआ था तब एक वहीं के अनुयायी ने राहुल से पूछा था कि जाप पूरा होने के बाद क्या मांगने वाले हक, तो राहुल ने कहा था पुजारी जी तांत्रिक की बेटी।
अनुयायी ने यह बात तांत्रिक भालेश को बताई। अब तांत्रिक को टेंशन हुई कि जाप पूरा होने पर मुझे उसकी इच्छा पूरी करनी पड़ेगी, नहीं कि तो भक्तों में सम्मान खत्म हो जाएगा। इसी डर के कारण राहुल को जाप खत्म होने से पहले मारना चाहता था। अब सवाल यह कि युवती की हत्या क्यों की, जिसका जवाब भी तांत्रिक ने पूछताछ में बताया। बेटी को खोने वाली बात तांत्रिक ने कभी सामने नहीं आने दी, जबकि उसे पता चल गया था, लेकिन राहुल को भी कुछ नहीं कहा। राहुल, युवती और तांत्रिक के बीच में वही बात चल रही थी जो अब तक पुलिस ने बताई। युवती से दोस्ती होने के कारण राहुल का पत्नी से आए दिन झगड़ा होने लगा। राहुल के परिवार सदस्यों ने इस संकट को दूर करने के लिए तांत्रिक से उपाय मांगा। तांत्रिक को दोनों के संबंधों के बारे में उनके परिवार सदस्यों को बता दिया। इससे खफा युवती तांत्रिक को धमकाने लगी कि अब सभी को कहूंगी कि तूने मेरा हाथ पकड़ा, मेरे साथ गलत हरकत करने की कोशिश की और पुलिस को भी यह बात बताऊंगी तो जेल जाएगा, तेरा बना बनाया नाम खत्म कर दूंगी। इसी बात से तांत्रिक डर गया था, लेकिन फिर भी तांत्रिक उन्हें अलग होने की ही हिदायत देता रहा क्योंकि इससे घर टूट रहे थे। फिर राहुल और युवती भी अंतिम बार मिलने की इच्छा पर राजी हुए और तांत्रिक ने दोनों की हत्या कर दी। युवक युवती की हत्या के लिए आसपास की दुकानों से 50 के करीब Fevikwik अपने मंदिर में इकट्ठी कर ली। क्योंकि तांत्रिक ताबीज बनाने का काम करता था, इसलिए किसी को शक भी नहीं हुआ। 15 नवंबर को मृतक राहुल को सुखाड़िया सर्कल से लड़की से लास्ट बार मिलवाने का कहकर फिर यह काम छोड़ देने हेतु तैयार कर बाइक पर जंगल की तरफ ले गया। घटनास्थल पर दोनों ने आखिरी बार संबंध बनाने की गुजारिश की तो तांत्रिक थोड़ा साइड हो गया। जब वह संबंध बना रहे थे तो आरोपी ने Fevikwik की बोतल उन पर डाल दी और फिर चाकू और पत्थर से वार कर दोनों की हत्या कर दी।